इंडीज और इंग्लैंड के बीच में पहला वनडे मैच जो कि संडे को 3 दिसंबर को शाम को 7 बजे से खेला जाएगा और ये match sir vivian richards stadium में खेला जाएगा। सबसे पहले यहाँ के मौसम की बात करें तो बारिश होने के थोड़े बहुत चांसेस रहेंगे, लेकिन यहाँ पर मौसम में काफ़ी ज़्यादा आपको नमी देखने को मिलेगी, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डाउन रहने वाला है। उसके अलावा ये मैच डे और नाइट का होने वाला है और यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करने ही जाएगी। ओवरऑल बात करें यहाँ पर टोटल तेईस वनडे मैच खेले गए हैं, जिनमें से टोटल तीन मैच यहाँ पर बारिश के कारण खराब हुआ है। अड़तालीस परसेंट टीमों ने फर्स्ट बैटिंग करके मैच जीता, जबकि तैंतालीस परसेंट टीमों ने यहाँ पर जिसने बाद में बल्लेबाजी करी है उसको जीत मिली है। ओवरऑल बात करेंगे यहाँ के पिच के बारे में, जो पिछले दस मैच में टोटल तिरसठ विकेट स्पिनर्स के खाते में गए, जबकि अट्ठासी विकेट फास्ट बॉलर ने यहाँ पर लिए हैं। ओवरऑल बात करूँ बयालीस परसेंट विकेट लगभग स्पिनर्स के पास, जबकि अट्ठावन परसेंट विकेट फास्ट बॉलर को यहाँ पर देखने को मिलता है। उसके अलावा पिच की बात करेंगे तो पावर प्ले में लगभग दस ओवर में आपको चालीस से लेकर के और पचास के आसपास का स्कोर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दो से लेकर के तीन विकेट तक यहाँ पर गिरने के भी चांसेस रहेंगे, चूंकि ओवरकास्ट कंडीशंस का काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा। बाउंस अच्छी खासी इस पिच पर आपको मिलेगी, उछाल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ शॉर्ट पिच बॉल का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल भी यहाँ पर होता है। टॉप एज लगने के कारण भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा विकेट्स गिरते हुए नजर आते हैं। ओवरऑल इस ग्राउंड पर कितने रन्स बनेंगे और टीम वगैरह क्या होगी, स्क्वाड सब कुछ बात करते हैं। लेकिन एवरेज स्कोर की बात करूं तो दो सौ तैंतीस रन इस ग्राउंड पर एवरेज स्कोर नजर आता है, जो काफ़ी अच्छा है, जबकि दो सौ दस रन सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर नजर आएगा। इस ग्राउंड पर वैसे अगर देखा जाए पिच पर आपको घास भी नजर आएगी, जिससे बॉल काफ़ी अच्छे से बल्ले पर आती है। तो रन्स बनाना तो आसान होता है, पर उछाल और उसके अलावा स्विंग के कारण विकेट्स भी शुरुआत में गिरते नजर आते हैं। ओवरऑल बात करेंगे हाईएस्ट टोटल तो तीन सौ बाईस रन, उसके अलावा एक सौ चार लोएस्ट टोटल, दो सौ छिहत्तर हाईएस्ट चेस अब तक यहाँ पर किया गया, जबकि एक सौ नवासी रनों को यहाँ पर डिफेंड भी किया गया। ओवरऑल तीन मैच जो यहाँ पर रिसेंटली खेले गए, जो कि महिला टीम के मैच थे, जिसमें कि इंग्लैंड वेस्ट इंडीज वुमेन्स ने मैच खेला था, जिसमें इंग्लैंड ने दो सौ इंग्लैंड वुमेन ने दो सौ छप्पन फर्स्ट इनिंग में बनाए थे, एक सौ इक्यावन रन से मैच जीता, जबकि इंग्लैंड वुमेन्स ने दूसरे मैच में भी दो सौ साठ रन फर्स्ट इनिंग में बनाए। ये मैच भी इंग्लैंड वुमेन्स ने एक सौ बयालीस रन से, उसके अलावा एक और मैच में इंग्लैंड वुमेन्स ने तीन सौ सात रन बनाए, ये मैच भी एक सौ बयालीस रन से ही विनिंग करी। मतलब पिछले तीनों के तीनों मैच जो खेले गए थे वो फर्स्ट बैटिंग करने वाली इंग्लैंड वुमेन्स ने यहाँ पर मैच को विन किया। लेकिन ये मैच दिन में खेला गया था, जबकि ये मैच डे और नाइट का होने वाला है, तो टेम्परेचर डाउन भी रहेगा, उसके भी चांसेस यहाँ पर रहेंगे। इस वजह से कहीं ना कहीं बाद में बल्लेबाजी ही ज़्यादा बेहतर होगी। उसके अलावा बात करें रिसेंटली पाँच मैच में वेस्ट इंडीज की टीम ने जो मैच खेला है उसमें से सिर्फ दो मैच में उसको जीत मिली है, बाकी तीन मैच में हार मिली है। वैसे भी वर्ल्ड कप से ये टीम बाहर हो गई थी। उसके अलावा इंग्लैंड की टीम की बात करें तो उसने जो पिछले टोटल पाँच मैच खेले उसमें से दो मैचों में जीत मिली है, बाकी तीन मैचों में हार मिली, जो कि वर्ल्ड कप का उसका मैच रहा था। उसके अलावा बात करेंगे पिछले जो दस मैच दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड हुए हैं, उसमें से इंग्लैंड की टीम ने आठ मैच जीते, जबकि वेस्टइंडीज ने दो मैच जीते हैं। साथ ही साथ बात करें पिछला जो तीन मैच दोनों टीम के बीच में हुआ है उसमें से एक मैच मात्र वेस्ट इंडीज ने जीता था, उसके अलावा बाकी के दो मैच को फिलहाल के लिए इंग्लैंड की टीम ने जीते थे। पांच मैचों की वनडे सीरीज दोनों टीम के बीच में दो हज़ार में वर्ल्ड कप से पहले खेली गई थी और उसमें फिलहाल के लिए इंग्लैंड ने सीरीज जीता था। उन दो मैचों की भी बात करेंगे, चौथे और पांचवें टी वनडे मैच, उसके अलावा वर्ल्ड कप 2019 में जब दोनों टीमें आपस में भिड़ी थी उसकी भी बात करेंगे। चूंकि इसमें कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो अभी प्रेजेंट टीम में खेल रहे हैं, वो कॉमन प्लेयर कौन कौन से हैं। तो चौथे वनडे की तरफ चलते हैं। इंग्लैंड ने 418 रन बनाए थे, जॉस बटलर ने 150 जो कि अभी भी खेलेंगे। उसके अलावा इयन मॉर्गन जो कि खेलेंगे नहीं, कार्लोस ब्रेथवेट ने दो विकेट और थॉमस ने दो विकेट लिए थे। क्रिस गेल ने इस मैच में एक सौ बासठ रन बनाए, खेलेंगे नहीं। ड्रेम बाबू नहीं खेलेंगे। आदिल रशीद ने पांच विकेट लिया था, मार्क वुड ने चार विकेट लिए थे। अब बात करेंगे पांचवें वनडे की तरफ चलते हैं। एलेक्स हेल ने यहाँ पर तेईस रन बनाए, जॉस बटलर ने फिर से यहाँ पर दूसरा टॉप स्कोरर, उसके अलावा थॉमस ने पांच विकेट लिए, कार्लोस ब्रेथवेट ने दो विकेट, क्रिस गेल ने फिर से यहाँ पर अच्छी बल्लेबाजी करी थी। शे होप आपको खेलते नजर आएंगे दूसरे टॉप स्कोरर, मार्क वुड ने दो विकेट लिए थे, क्रिस वोक्स ने एक विकेट निकाला था। अब बात करेंगे वर्ल्ड कप 2019 का जो मैच हुआ था दोनों टीम के बीच में, वेस्ट इंडीज ने फर्स्ट बैटिंग करी, 212 रन बनाए थे। निकलस पूरन ने तिरसठ रन बनाए, सिमरन हेटमायर ने उनतालीस रन बनाए, मार्क वुड को तीन विकेट, जोफ्रा आर्चर को तीन विकेट, जो रूट ने सौ रन बनाए, जॉनी बेयरस्टो ने पैंतालीस, उसके अलावा गैब्रियल ने दो विकेट लिए थे इस मैच में। फिलहाल के लिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे दोनों टीमों के पिछले जो दस मैच रहे हैं उसमें कौन सी टीम ने किस तरीके से मैच जीता है। वेस्टइंडीज ने पिछले दस में से सिर्फ चार मैच जीते हैं, दो सौ तैंतीस का एवरेज स्कोर, तीन सौ चौहत्तर हाईएस्ट तो था, लेकिन इसको नीदरलैंड ने फिलहाल के लिए वो मैच टाई रहा था और सुपर ओवर में जीत लिया था। उसके अलावा 114 लोएस्ट स्कोर। उसके अलावा इंग्लैंड की टीम ने जो पिछला 10 मैच खेला उसमें से चार मैच जीते, 244 का एवरेज स्कोर, उसके अलावा तीन सौ चौंसठ हाईएस्ट और एक सौ उनतीस लोएस्ट स्कोर नजर आता है। Ground sir Vivian Richards stadium की बात करूं, यहां पर वेस्ट इंडीज ने पिछला 10 मैच खेला उसमें से पांच मैच जीते, 231 का एवरेज स्कोर, 278 हाईएस्ट और एक सौ अट्ठावन लोएस्ट स्कोर नजर आता है। जबकि इंग्लैंड की टीम ने जो पिछला सात मैच खेला है उसमें से इस टीम ने सत्तावन परसेंट मैच जीते, दो सौ छियालीस का एवरेज स्कोर, तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तीन का हाईएस्ट स्कोर और एक सौ तिरसठ का लोएस्ट स्कोर नजर आता है। ये इंग्लैंड का इस ग्राउंड पर सर विवियन रिचर्ड्स ग्राउंड पर रिकॉर्ड है। उसके अलावा बात करेंगे प्रेडिक्शन की इस मैच में जीतने की, तो सिर्फ थर्टी परसेंट चांस है कि ये मैच वेस्टइंडीज की टीम जीत सकती है, जबकि सत्तर परसेंट चांस है ये मैच इंग्लैंड की टीम जीत सकती है। उसके अलावा जो टीम बाद में बल्लेबाजी करने जाएगी उसके विनिंग करने के कम से कम यहाँ पर सत्तर से पचहत्तर परसेंट चांस होंगे कि वो टीम यहाँ पर मैच को विनिंग कर सकती है। उसके अलावा आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे दोनों टीमों के स्क्वाड की। तो वेस्टइंडीज की जो स्क्वाड है उसमें से हो से होप आपको कैप्टन नजर आएंगे, अल्जारी जोसेफ वाइस कैप्टन, उसके अलावा एलाइस अथांजे, यानी कारिया और उसके अलावा Keacy Carty, Roston Chase, Matthew Forde, उसके अलावा सिमरन हेटमायर, ब्रेंडन किंग और गुडाकेश मोटी है, उसके अलावा जॉन ओटी, शर्फेन रदरफोर्ड और रोमारियो शेफर्ड, ओशन थॉमस, ये प्लेयर्स आपको नजर आएंगे स्क्वाड में। जबकि इंग्लैंड की बात करें, Jos Buttler, Gus Atkinson, Harry Brook, Brydon Carse, Zak Crawley, उसके अलावा सैम करन, बेन डकेट और टॉम हार्टी, Will Jack, उसके अलावा Liam Livingstone, Ollie Pope, Matthew Potts, उसके अलावा रेहान अहमद, फिल साल्ट और टॉम टर्नर, ये प्लेयर्स आपको नजर आएंगे स्क्वाड में। बात करते हैं ये जो स्क्वाड है इसमें से जो टॉप एट प्लेयर हैं कौन कौन से नजर आते हैं बल्लेबाजी और गेंदबाजी में, जिसमें कि सेव होप जो कि पिछले दस मैच में चार सौ बावन रन बनाया है, पचपन का इस छप्पन का इसका एवरेज और तिरानवे का स्ट्राइक रेट। उसके अलावा ब्रेंडन किंग दस मैच में दो सौ बानवे रन बना चुके हैं। उसके अलावा हैरी ब्रुक की बात करूँ छः मैच में एक सौ रन, जॉस बटलर ने नौ मैच में एक सौ अड़तीस रन बनाए। थोड़ा सा खराब फॉर्म है, पर इस स्क्वाड में यही दो बेस्ट प्लेयर इंग्लैंड की तरफ से नजर आते हैं। उसके अलावा अल्जारी जोसेफ की बात करें, सात मैच में ग्यारह विकेट, ओमारियो सेफर्ड ने सात मैच में नौ विकेट, गस एटकिंसन ने तीन में चार और छः में तीन विकेट लियाम लिविंगस्टन ने लिए हैं। अब बात करेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन हम किसको कर सकते हैं इस मैच के लिए। फिलहाल के लिए कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट होंगे से होप, ब्रैंडन किंग और जॉस बटलर। ये कैप्टन के लिए बहुत बढ़िया होंगे। ब्रैंडन किंग को आप वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, से होप को वाइस कैप्टन कर सकते हो, लियाम लिविंगस्टन को वाइस कैप्टन, गस एटकिंसन को वाइस कैप्टन इस मैच में कर सकते हो। वैसे अल्जारी जोसेफ को भी आप यहाँ पर कैप्टन कर सकते हो, वो भी बेहतर होंगे। उसके अलावा ये पांच प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग और हेड टू हेड में जरूर करना है। ये हर जगह ये परफॉर्मेंस आपको करते हुए नजर आएंगे। पिछले कुछ मैचों के आधार पर अगर प्लेयर्स के परफॉर्मेंस देखें तो फिल साल्ट ने जो पिछला तीन मैच खेला उसमें ठीक ठाक परफॉर्मेंस बेहतर करते नजर आए। शे होप ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस नजर आता है। उसके अलावा बेन डकेट का भी फॉर्म बहुत बढ़िया देखने को मिला है, सेन रिच का भी फॉर्म अच्छा देखने को मिला, बल्लेबाजी में बेहतर रहे हैं। अलाई सेथांजे की बात करूं तो ये भी जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, स्टार्ट अच्छा मिल रहा है उनको। जैक क्रॉली का भी फॉर्म लगभग ठीक ठाक ही देखने को मिला है। साथ ही साथ रोस्टन चेस ऑलराउंडर के तौर पर बेहतर होंगे और पिछले जो इन्होंने तीन मैच खेले हैं उसमें से सात विकेट लिया। साथ ही साथ बिल जैक का भी फॉर्म ठीक है, बॉलिंग में तो उतना अच्छा नहीं पर बल्लेबाजी में बिल जैक बेहतर नजर आते हैं। साथ ही रोस्टन चेस बल्लेबाजी में भी बेहतर नजर आती है, इसीलिए इनको मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पर नाम सुझाया। ये बेहतर होंगे स्मॉल लीग के लिए खास करके। उसके अलावा एंड्रू टर्नर भी बहुत बेहतरीन फॉर्म में रहे हैं, बॉलिंग में ज़बरदस्त इनका परफॉर्मेंस देखने को मिला, इनको डेब्यू करने का मौका मिल जाएगा यहाँ पर। अल्जारी जोसेफ की बात करें तो ये फिलहाल के लिए विकेट लेने के मामले में भी अव्वल दर्जे के नजर आते हैं। गस राकेश मोटिए वेस्टइंडीज के लिए बहुत बेहतरीन ये बॉलर नजर आता है, ये भी आपको खेलता हुआ नजर आएगा। मैथ्यू फोर्ड को यहाँ पर मौका मिल सकता है, ये भी बेहतरीन होने वाले हैं। साथ ही साथ इस मैच का जो हेड टू हेड का टीम है वो मैं यहाँ प्रोवाइड कर देता हूँ और वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है तो प्लीज़ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहिए। साथ ही साथ बगल में टेलीग्राम चैनल है वो आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको करंट pitch report और साथ ही साथ एसएल टीम और मिनी जीएल टीम आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी, तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना जरूरी है। वीडियो को लाइक कर दीजिए।